प्यारे लुवा साथियों, 2004 से लेकर 2014 तक रूपिय कारिकाल के दौरान स्रीमती सोनिया गांधी जी, हमारे नेता राहुल गांधी जी और डॉक्टर मनमोहन सी जी के नत्रित में भाड़त देश में लगभग 30 करोर लोगों को गड़ी भी डेखा से उपर उठाया था 2014 के बाद से मोधी जी ने देश में और नितिश कुमार जी ने बिहार में लोगों की वापस गरीवी में ढखेलने का काम किया है दो करोर युवाओं को रुजगार देने के छूटे वादे करके सत्ता हच्याने मालों ने युवाओं को दरकार नहीं की और नोकरी या काम के अबसर वहया नहीं करवाये जहां युवाओं IAS, IAT और उद्योगपती बनने के सब्ने सजोता था अब उसको पकौरे तलने की सला दी जा रही है विहार की हालत तो और भी बुरी है 2020 के आते आते विरोज़्यारी दर्द भारत के एब्रेज दर्द से दुगुर्ना हो गया है यह हम नहीं कह रहे हैं यह CMIE के 2019 की रिपोर्ट कह रही है उपर से करोना में जो मजदू अपना काम छोड़कर दूसरे राजों से वापस आये हैं उनके रुज़गार के लिए नितीश सरकार ने कोई योजना नहीं बनाई युवाओं में आक्रोज अपने चरम पढ़ है और उसी दिशा में युवाओं कांग्रेस ने युवाओं की आवाज सरकार तक पहुचाने के लिए आई तारिक 9 अगस्त को युवाओं कांग्रेस के अस्थापना दिवत पर रोज़गार दो कार्चम का आयोजन किया है मैं सभी युवाओं कांग्रेस के साथ्यों को इस मुहीम के लिए बरहाई के साथ थास सुबकामना देता मूँ रोज़गार दो